हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज मैं हिंदी साहित्य के रीतिकाल के एक प्रमुख कवि बिहारी के एक दोहे को लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। आप सभी जानते हैं कि कवि बिहारी के प्रमुख ग्रंथ का नाम सतसई है, जिसमें लगभग 700 दोहों का संकलन है। इनके दोहे के बारे में यह प्रसिद्ध है कि सतसैया के दोहरे ज्यों नाविक के तीर, देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर। यानी इनके दोहे का प्रभाव पाठक के मन मस्तिष्क और हृदय पर अचूक पड़ता है। साथ ही साथ इनके दोहे अपार भावराशि को अपने में समाये होने के कारण गागर में सागर कहलाते हैं। तो चलिए ऐसे ही एक दोहे को आज मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ। देखिए, सीस मुकुट कटि काछनी कर मुरली उर्माल, यही बानिक मो मन बसौ सदा बिहारी लाल। देखिए, कहीं कहीं पर शीस के जगह मोर शब्द का प्रयोग है, इसलिए मैं इसे भी यहाँ पर लिखकर आप लोगों को दिखला रही हूँ। देखिए, मोर मुकुट कटि काछनी कर मुरली उर्माल, यही बानिक मो मन बसौ सदा बिहारी लाल। कोई विशेष अर्थ का अंतर नहीं है, क्योंकि शीश यानी सिर और मोर तो आप लोग जानते हैं एक पक्षी का नाम है। तो शीश मुकुट यानी श्री कृष्ण के माथे पर जो मुकुट है वो तो मोर पंख का ही होता है, तो इसलिए कोई खास अंतर आपको नहीं आएगा। आप जब शीश मुकुट होने से भी आप दोहे का अर्थ लिख पाएंगे भली भांति, और मोर मुकुट होने से भी आप दोहे का अर्थ अच्छी तरह से लिख सकेंगे, क्योंकि ये दोनों अर्थ को मैं आप लोगों को यहाँ पर अच्छी तरह से समझा दे रही हूँ। तो पहले कठिन शब्द के अर्थ को देख लेते हैं। देखिए, कठिन शब्दों के अर्थ। कठिन शब्द में क्या है? शीश। शीश यानी सिर या माथा। मुकुट कहते हैं ताज को, जो माथे पे पहना जाता है एक आभूषण। कटी यानी कमर। काछनी, काछनी एक धोती को कहा जाता है, छोटी धोती को। कर यानी हाथ, मुरली यानी बांसुरी, उर यानी हृदय या गला, माल यानी हार या माला, यही माने ऐसा ही। वानिक माने सज धज, बाना, साज माने कोई जो तैयार होता है उसके साज सज्जा को क्या कहते हैं हम लोग? बानिक। मो मतलब मेरे, मन यानी हृदय, बसो यानी विराजमान रहे, सदा माने हमेशा, और बिहारी लाल यानी श्री कृष्ण। और एक चीज़ ध्यान दीजिए, यह काछनी शब्द जो कहा गया वो धोती पहनने का एक तरीका को भी कहा जाता है। छोटी धोती भी हो सकती है या फिर धोती को पहनने का जो तरीका है उसे ही काछनी कहा गया है कि धोती को एक विशेष प्रकार से पहना गया है। अब मैं दोहे के अर्थ को समझाती हूँ।
देखिए, यहाँ पर कवि बिहारी ने श्री कृष्ण के सौंदर्य यानी उसके साज सज्जा का वर्णन किया है कि श्री कृष्ण भगवान कैसे लगते हैं देखने में, और इसे हम लोग भक्ति संबंधी दोहा कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है श्री कृष्ण भगवान के प्रति कवि बिहारी ने अपने भक्ति का निवेदन किया है, क्योंकि यह बात कही है कि श्री कृष्ण भगवान उनके हृदय में सदैव विराजमान रहे। तो इस प्रसंग के बाद अब मैं आपको अर्थ समझाती हूँ। देखिए, सीस मुकुट कटि काछनी। सीस मुकुट यानी श्री कृष्ण के माथे पर क्या है? मुकुट है। और कटी काछनी, कमर में क्या है? धोती है। अब इसी अर्थ को यहाँ देखिए, मोर मुकुट कटी काछनी, अगर यह रहता है तो क्या लिखेंगे कि श्री कृष्ण के माथे पर एक मुकुट है जो किसका है? मोर पंख का बना हुआ है। और कटी काछनी, कमर में क्या है? धोती है। तो यहाँ पर भी यह अर्थ हो गया शीश मुकुट यानी श्री कृष्ण के माथे पर मुकुट है और वह मुकुट किसका बना हुआ है? मोर पंख का मुकुट बना हुआ है। तो आप जब दो जो भी शब्द आए आप उसका अर्थ अच्छी तरह से लिख पाएंगे। अब देखिए, कर मुरली उर्माल, तो ये तो स्पष्ट हो गया कि श्री कृष्ण भगवान के जो माथे पर क्या विराजमान है? मोर पंख का मुकुट विराजमान है। और उन्होंने क्या पहना है? उन्होंने एक धोती पहनी हुई है। उनके कमर में क्या है? एक धोती है। कर मुरली, और श्री कृष्ण के भगवान के हाथ में क्या होती है? हमेशा एक बांसुरी होती है ना। श्री कृष्ण भगवान की कल्पना जब हम करते हैं तो उनके हाथ में एक बांसुरी का जो चित्र हमारे सामने उपस्थित होता है। तो कर मुरली, उनके हाथ में क्या है? मुरली है, बांसुरी है, बंसी है। उर्माल, और उसके उर यानी हृदय या गले में क्या है? माला है। अब श्री कृष्ण भगवान की बांसुरी क्या है? बहुत ही उसकी जो ध्वनि है वो बहुत ही मनमोहक है, सबके मन को मोह लेने वाली है। और श्री कृष्ण भगवान के गले में माला है। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि श्री कृष्ण भगवान के गले में क्या माला रहती है? बैजंती माला, बैजंती फूल की माला होती है। यही बानिक मो मन बसो, तो कवि बिहारी यह प्रार्थना करते हैं। क्या प्रार्थना करते हैं कि ऐसा ही साज सज्जा वाले, ऐसे ही बानिक माने ऐसे ही सजधज वाले श्री कृष्ण मो मन बसो यानी मेरे मन में हमेशा बसे यानी विराजमान रहे। ऐसे ही सजधज वाले, ऐसे ही साज वाले श्री कृष्ण भगवान जो हैं मेरे हृदय में सदैव विराजमान रहे। यह किसकी इच्छा है? कवि बिहारी की इच्छा है। सदा बिहारी लाल, कौन विराजमान रहे? श्री कृष्ण विराजमान रहे। और सदा यानी हमेशा।
तो एक बार फिर से मैं अर्थ समझा रही हूँ कि श्री कृष्ण भगवान के माथे पर क्या है? मोर पंख का मुकुट है, कमर में धोती है, श्री कृष्ण भगवान के हाथ में बांसुरी है और गले में क्या है? वैजयंती फूल की माला है। तो श्री कृष्ण भगवान के ऐसे अपूर्व सौंदर्य की कल्पना बिहारी करते हैं और यह प्रार्थना करते हैं, यानी इच्छा व्यक्त करते हैं कि हमेशा श्री कृष्ण ऐसे ही सजधज के साथ, ऐसे ही सज्जा के साथ, ऐसे ही बाना के साथ मेरे हृदय में हमेशा विराजमान रहे। अब चलिए विशेष में बतला दूं। पहला देखिए, कवि बिहारी ने श्री कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन किया है। दूसरा, श्री कृष्ण की साज सज्जा का वर्णन करते हुए यह बतलाया है कि उनके माथे पर मोर पंख का मुकुट, कमर पर पीली धोती, हाथों में बंसी तथा गले में माला सदैव विराजमान होती है। ये हम लोग सभी जानते हैं। इसके साथ ही साथ देखिए, कवि बिहारी का श्री कृष्ण के प्रति भक्ति भाव यहाँ प्रकट हुआ है। यानी ये दोहा कैसा हो गया? भक्ति संबंधी दोहा हो गया ना। वे श्री कृष्ण की सुंदर छवि को सदैव अपने हृदय में बसाना चाहते हैं। अगली विशेषता देखिए, यह एक दोहा छंद है। इसके चार चरण में से प्रथम तथा तृतीय में तेरह तेरह मात्रा और द्वितीय और चतुर्थ में ग्यारह ग्यारह मात्रा होती है। अगला देखिए, प्रस्तुत दोहा में अनुप्रास अलंकार की छटा दर्शनीय है। जैसे देखिए, कटी काछनी, कटी काछनी में किस वर्ण की आवृत्ति हम लोग देख रहे हैं? क क, यानी क वर्ण की आवृत्ति है। मोमन, मोमन में म वर्ण, देखिए यहाँ भी म है, यहाँ भी म है। वर्ण की आवृत्ति से यहाँ कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार है। वर्णों की आवृत्ति होने के कारण यहाँ कौन सा अलंकार आ गया? अनुप्रास अलंकार आ गया। अगला देखिए, कवि बिहारी ने माधुर्य गुण से संपन्न ब्रजभाषा का प्रयोग अपने दोहे में किया है। अपार भावराशि से पूर्ण इनके दोहे गागर में सागर की उक्ति को चरितार्थ करते हैं। यदि आपसे प्रश्न पूछा जाए कि कवि बिहारी की काव्य भाषा क्या है, तो आप लिखेंगे मधुर ब्रजभाषा। मधुर ब्रजभाषा होने के कारण इसका गुण ही क्या हो गया? माधुर्य हो गया। उम्मीद करती हूँ कि इस दोहे का अर्थ मैंने जिस तरह से आप लोगों को समझाया है, विशेष लिखवा दिया है, यह आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। परीक्षा में भी आप किसी भी दोहे की जब व्याख्या करें तो पहले प्रसंग या संदर्भ लिखें, फिर दोहे का अर्थ लिखें, फिर विशेष को अवश्य लिखें। आप देखेंगे परीक्षा में आपको अच्छे मार्क्स अवश्य प्राप्त होंगे। तो वीडियो को लाइक करें, जो बच्चे पढ़ने वाले हैं उन्हें यह शेयर भी अवश्य करें। और जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय-समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।